आनंद मरा नहीं, आनंद कभी नहीं मरते। आनंद फिल्म का डायलॉग बॉलीवुड के पहले सुपरस्टार कहे जाने वाले दिवंगत एक्टर rajesh khanna पर बिल्कुल फिट बैठता है। rajesh khanna भले ही आज इस दुनिया में ना हो, लेकिन उनकी यादें आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं मुबशरा। स्वागत है आप सभी का एंटरटेनमेंट के गलियारों में। दोस्तों, rajesh khanna के लिए लोगों की दीवानगी किसी से छिपी नहीं है। शानदार अभिनय के बूते काका ने फैंस के दिलों पर राज किया, लेकिन शुरुआत में उनका थिएटर का अनुभव इतना अच्छा नहीं था। रिपोर्ट्स के मुताबिक rajesh khanna जब पहली बार स्टेज पर चढ़े थे तो एक लाइन भी ढंग से नहीं बोल पा रहे थे। डर के मारे उनकी हालत बेहद खराब हो गई थी। हालांकि वक्त के साथ उन्होंने खुद को तराशा और एक दिन थिएटर में अपनी एक अलग परफॉर्मेंस से उन्होंने दर्शकों का दिल जीत लिया। लेकिन इस तरह कई सारे कड़वे अनुभव भी उनको रास्ते में मिले। ऐसा एक किस्सा आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। rajesh khanna उस वक्त जतिन खन्ना के नाम से जाने जाते थे। थिएटर के शुरुआती दिनों में उन्होंने तमाम दिक्कतों का सामना किया। उस दौर में वो अपनी ज़मीन बनाने वाली कोशिश में जुटे हुए थे और दिन रात नाटक की रिहर्सल में जुटे थे। बीच में उन्हें उस दौर की मशहूर एक्ट्रेस गीता बाली के साथ काम करने का मौका मिलता रहा। थोड़े थोड़े उदास हुए, लेकिन फिर भी थिएटर से खुद को व्यस्त कर लिया। एक इंटर कॉलेज प्रतियोगिता होने वाली थी और जतिन एक नाटक में अहम रोल कर रहे थे। कॉलेज के दिनों में rajesh khanna के एक व्यस्त दोस्त गुरनाम उन्हें थिएटर का शौक था। rajesh khanna के सुपरस्टार बनने के बाद यही गुरनाम उनके बेहद करीब रहे और सालों तक rajesh khanna के मैनेजर और सेक्रेटरी रहे। गुरनाम के एक दोस्त थे प्रशांत कुमार रॉय। उन्हें नाटक देखने का शौक था। नाटक के दौरान ही प्रशांत की rajesh khanna से मुलाकात हुई। बाद में ये 22 साल तक rajesh khanna के ऑफिस सेक्रेटरी रहे। प्रशांत कुमार रॉय ने एक बातचीत के दौरान बताया था, जिस दिन नाटक होना था उस दिन कॉलेज के अपोजिट ग्रुप से किसी बात पर जतिन यानी कि rajesh khanna की बहस हो गई। झगड़े के बाद उन लोगों ने बदला लेने के लिए नाटक को खराब करने की योजना बनाई थी। सब ठीक था, नाटक शुरू हुआ। स्टेज पर जैसे ही जतिन की एंट्री हुई, उस समय केले के छिलके और अंडों की बौछार होने लगी। जतिन को काटो तो खून नहीं, वो स्टेज पर खड़ा खड़ा रह गया। इसके बाद दोनों ग्रुप में भिड़ंत हो गई और नाटक रद्द हो गया। इसके बाद काका मंच के पीछे आए और फूट फूट कर रोने लगे। रोते हुए वो बार बार यही कह रहे थे कि इस नाटक के लिए दिन रात मेहनत की थी, सब बर्बाद हो गया। मैं इतनी मेहनत करता हूँ, लोग मेरा काम क्यों बिगाड़ते हैं, मेरे सपने कभी पूरे नहीं होंगे। वहां मौजूद दोस्तों ने जतिन को समझाया और फिर उन्हें लेकर बाहर घूमने गए। तब किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि एक दिन ये रोता हुआ शख्स फिल्म इंडस्ट्री पर राज करेगा। आगे चलकर rajesh khanna ने इंडस्ट्री में क्या मुकाम हासिल किया, ये किसी से छिपा नहीं है। तो आज इस स्टोरी में इतना ही। ऐसे ही तमाम स्टोरीज को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देख।